जी हाँ गाइज, हमने ऑलरेडी बता रखा है समकोण, लेकिन आज का हमारा वीडियो है न्यून कोण। गाइज यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं न्यून कोण, जिसे इंग्लिश में कहते हैं acute angle. तो भाई साहब यहाँ पर आप गौर कीजिए, आप सबको क्लियरली आपको परिभाषा में दिख रहा होगा कि वह कोण जिसका माप 90 डिग्री से कम हो उसे न्यून कोण कहते हैं। गाइज यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि यहाँ पर ये जो आकृति दिख रहा है ये किस चीज़ का है, तो ये हमारा समकोण का है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो भी कोण बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा। तो भाई साहब 90 डिग्री का कोण बनेगा, इसका मतलब ये हमारा क्या है, समकोण है। ओके, अब यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनेगा तो समकोण, और लेकिन गाइज 90 डिग्री से कम बनेगा। यहाँ पर जो भी कोण आपको बना हुआ दिख रहा है, ये जो आपके सामने आकृति दिख रहा है, ये आकृति में जो कोण बना है ये 90 डिग्री से कम होगा, आप नाप कर बना सकते हैं। तो गाइज 90 डिग्री तो हमारा इस तरह से था, इस तरह से था, लेकिन यहाँ पर इस तरह से है। इसका मतलब यहाँ पर जो आकृति है ये 90 डिग्री से कम है। और गाइज 90 डिग्री से जब कम होगा तो आपको ख्याल रखना है कि वह कोण क्या है, न्यून कोण होगा। तो यहाँ पर ये आकृति में हमारा ये जो बना है ये 90 डिग्री से कम है। तो गाइज 90 डिग्री से कम है, इसका मतलब ये न्यून कोण है, यानी इंग्लिश में बात करें तो acute angle. ठीक है, तो यहाँ पर मैंने परिभाषा में आसानी से लिख रखा है, आप आसानी से समझ सकते हैं कि वह कोण जिसका माप 90 डिग्री से कम हो उसे न्यून कोण कहते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल में ले सकते हैं यार 90 डिग्री से कम, यानी आप इसके जगह पर 45 भी ले सकते हैं, आप इसके जगह पर यार इस तरह से 60 भी ले सकते हैं, 75 और 80, ये सब क्या है, 90 डिग्री से कम है। तो भाई साहब 90 डिग्री से कम होंगे तो न्यून कोण, और 90 डिग्री होंगे तो आपको याद रखना है समकोण। और आगे के वीडियो में हम सीखेंगे अधिक कोण। तो बने रहिए और जुड़े रहिए। Bye bye, take care, best of luck.